हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो गाइस आज मैं आपके साथ एक और होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। तो गाइस मैंने अपने चैनल पे काफ़ी सारी HOME REMEDIES पहले से ही अपलोड कर दी हैं। अगर आपने वो नहीं देखी तो उनकी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर लेना। और गाइस अगर आप PRODUCT REVIEWS देखना चाहते हैं तो उनकी प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से चेकआउट कर लेना। तो गाइस आज हम एक और होम रेमेडी बनाने जा रहे हैं जो हम खासकर बोल सकते हैं कि हम सर्दियों में अगर यूज़ करेंगे तो वो हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। गाइस जो आज मैं होम रेमेडी आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये ड्राई स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। वैसे तो सर्दी में इसे ऑयली स्किन वाले लोग भी यूज़ कर सकते हैं। हमें आ, सर्दी में नॉर्मली ड्राई स्किन की प्रॉब्लम रहती है, हमारी स्किन में खिंचाव महसूस होता है। तो जब हम ड्राइनेस को दूर करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें अगर हम मार्केट की प्रोडक्ट की कंपेयर अगर हम घर की HOME REMEDIES की बात करें तो हमें आ, अपने किचन से ही कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स मिल जाते हैं जो हम अपने फेस पे यूज़ करते हैं। तो उनके साथ एक तो हमारी स्किन सॉफ्ट होगी, दूसरा हमारी स्किन पे जो भी ड्राइनेस होगी वो दूर होगी, हमारी स्किन का कॉम्प्लेक्शन फेयर होगा। तो गाइस ऐसी ही चीज़ें आपकी स्किन से रिलेटेड जो आप प्रॉब्लम्स, जिन प्रॉब्लम से आप छुटकारा पाना चाहते हैं, ऐसी ही एक होम रेमेडी आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ। जिन, जिस होम रेमेडी को आप यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन से रिलेटेड काफ़ी सारी होम जो प्रॉब्लम्स हैं वो दूर होंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। तो गाइज़ जो आज मैं होम रेमेडी बनाने जा रही हूँ ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है ड्राई स्किन के लिए। अगर मैं बात करूँ तो उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी। अगर आप इसे डेली यूज़ करेंगे तो आपकी, आपको आपके फेस पे काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो आपकी स्किन फेस से रिलेटेड काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स जो होंगी वो दूर होने लगेंगी अगर आप इसे डेली यूज़ करेंगे। तो इस होम रेमेडी को बनाने के लिए हम जो भी इंग्रेडिएंट यूज़ करेंगे वो हम अपने किचन से यूज़ करेंगे। तो इसके लिए हमने सबसे पहले जो मैं फर्स्ट इंग्रेडिएंट ले रही हूँ वो मैं ले रही हूँ ताज़ा दूध से निकाली हुई मलाई। तो गाइस हमें इस होम रेमेडी में मलाई को यूज़ करना है। गाइस अगर मैं मलाई की बात करूँ तो ये हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो इसके साथ एक तो हमारी स्किन सॉफ्ट होगी, अगर हमारी स्किन ड्राई है तो ये हमारी स्किन पे जो भी ड्राइनेस होगी उसे दूर करेगी, हमारी स्किन को सॉफ्ट करेगी और उसे जो हमारी स्किन की मृत कोशिकाएं होती हैं ना उन्हें रिपेयर करने में भी ये हमारी हेल्प करेगी। और इसके साथ साथ ये हमारे जो ओपन पोर्स होते हैं उन्हें बंद करने में हमारी हेल्प करती हैं और हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाने में हमारी हेल्प करती हैं। तो इसमें हम फर्स्ट इंग्रेडिएंट ये ले रहे हैं। इसके बाद गाइस जो हम सेकंड इंग्रेडिएंट इसमें यूज़ कर रहे हैं वो हम ले रहे हैं आधा चम्मच लेमन जूस। तो गाइस जो लेमन जूस होता है वो हमारे फेस पे जो भी दाग धब्बे होते हैं उन्हें दूर करने में हमारी हेल्प करता है, हमारी स्किन के कॉम्प्लेक्शन को फेयर करने में हमारी हेल्प करता है और इसके साथ साथ ये एक नेचुरल ब्लीच का काम करता है। अगर आपकी स्किन का स्किन टोन जो डार्क है उसे लाइट करने में ये हमारी हेल्प करता है। तो इसमें हम second ingredient lemon juice add कर रहे हैं और इसके बाद गाइस जो हम थर्ड इंग्रेडिएंट ले रहे हैं वो हम लेंगे ग्लिसरीन। तो गाइस हमें इसमें ग्लिसरीन बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करनी, हमें इसमें तीन से चार ड्रॉप्स ही इसमें ग्लिसरीन की ऐड करनी है। तो मैंने ये चार ड्रॉप्स ली हैं ग्लिसरीन की, इसे मैं ऐड करूँगी। तो गाइस इसके साथ क्या होगा, जो ग्लिसरीन होती है वो भी हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है, हमारी स्किन को नेचुरल ग्लो देने में हमारी हेल्प करती है और हमारी स्किन को अगर हम बात करें स्किन के लिए तो ये हमारी स्किन को अंदर तक जाकर ना उसे सॉफ्ट बनाने में हमारी हेल्प करती है और हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़ करती है। तो ग्लिसरीन को हम अच्छा मॉइस्चराइज़र भी मानते हैं। तो गाइस ये हमारी होम रेमेडी बनकर तैयार है। इसे आपको क्या करना है, डेली रात को यूज़ करना है सोने से पहले और उसके बाद आपको क्या करना है, पाँच मिनट तक इसे मसाज करना है अपने फेस पे। उसके बाद आपको सुबह इसे नॉर्मल वाटर के साथ अपने फेस को वॉश करना है। तो आप जब इसे रेगुलर यूज़ करेंगे तो आपको आपके फेस पे खुद ही डिफरेंस दिखाई देना स्टार्ट हो जाएगा। आपको आपकी स्किन से रिलेटेड एक तो इसके साथ ड्राइनेस दूर होगी, आपकी स्किन ग्लोइंग बनेगी, सॉफ्ट होगी। तो ऐसी ही हम ऐसी ही चाहते हैं कि हमारी स्किन ग्लो करे और हमारी स्किन ना सॉफ्ट दिखे, उस पर कोई दाग धब्बे ना हो। तो इस होम रेमेडी में मैंने जो भी इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं वो मैंने ऐसे ऐड किए हैं जिनके साथ हम ऐसी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो यही थी आज की होम रेमेडी गाइस। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thank you friends.